क्या आप जानते हैं tuberculosis सिर्फ फेफड़ों में ही नहीं बल्कि हमारी हड्डियों में भी होता है? दोस्तों, आज 24 मार्च 2022 है। आज World Tuberculosis Day होता है और इस साल 2022 में World Tuberculosis Day का थीम है इन्वेस्ट टू एंड tuberculosis. तो tuberculosis जैसे कि हम जानते हैं एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, फेफड़ों की सांस लेने में तकलीफ होती है, रात के समय में फीवर आ जाता है और ये सब प्रॉब्लम्स रहती है पेशेंट को। लेकिन क्या आप जानते हैं tuberculosis सिर्फ फेफड़ों में ही नहीं बल्कि हमारी हड्डियों में भी होता है? चाहे रीढ़ की हड्डी की बात करें, कूल्हे की हड्डी की बात करें, घुटने के जोड़े की बात करें और जोड़े जैसे सैक्रोइलियक जॉइंट वगैरह, सब में tuberculosis बहुत कॉमनली होता है। पिछले 20 साल में देखा जाए तो Bone tuberculosis, जिसको Pott's disease के नाम से भी जाना जाता है साइंटिफिक कम्युनिटी में, इसके पेशेंट्स बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, स्पेशली developing countries में। हमारा भारत देश भी एक developing countries है और कुछ पर्टिकुलर रीजंस हैं जिसकी वजह से यहाँ पे tuberculosis के पेशेंट्स हड्डियों में ज़्यादा बढ़ रहे हैं। पहली चीज़ इसके अंदर देखी जाती है कि हमारा इम्यूनिटी लेवल बहुत कम हो रहा है। स्मोकिंग की बात करें, अल्कोहल की बात करें, ओवरऑल हमारी फूडिंग हैबिट्स की बात करें, वो हमारा इम्यूनिटी बहुत कम कर रही है, जिसकी वजह से tuberculosis इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। चूंकि हम एक developing कंट्री हैं, इसमें बहुत सारे पेशेंट्स अनअवेयर होते हैं, लेस एजुकेटेड होते हैं, इसलिए वो tuberculosis के अगेंस्ट में टीकाकरण नहीं कराते। बीसीजी नाम का टीका लगता है, बच्चे के पैदा होते ही लगता है और वो टीकाकरण कराना बहुत ज़रूरी होता है tuberculosis की रोकथाम के लिए। तीसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट कारण tuberculosis बढ़ने का जो कि developing countries में है वो है AIDS, यानी एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, जो एचआईवी इन्फेक्शन की वजह से होता है। ऐसा देखा गया है कि एचआईवी इन्फेक्शन tuberculosis होने की प्रोपेंसिटी बहुत हद तक बढ़ा देता है और क्योंकि एचआईवी इन्फेक्शन developing countries में ज़्यादा प्रिवेलेंट है, भारत में काफ़ी प्रिवेलेंट है, इसकी वजह से tuberculosis भी बढ़ रहा है। चौथा कारण जिसकी वजह से इंडिया में tuberculosis हड्डियों में ज़्यादा बढ़ रहा है वो है सर्जरीज। सर्जरी के बाद ऐसा देखा गया है कि इन्फेक्शन होने का बहुत ज़्यादा खतरा रहता है, जॉइंट्स और रीढ़ की हड्डी खुल जाते हैं, जिसकी वजह से इन्फेक्शन ईजिली और डायरेक्टली स्प्रेड हो जाता है। इसलिए अगर सर्जरी की रिक्वायरमेंट ना हो, पर्टिकुलरली टोटल नी रिप्लेसमेंट और spine सर्जरी की रिक्वायरमेंट ना हो तो बिल्कुल ना कराएं। पहले पूरी कंजर्वेटिव मैनेजमेंट ले लेना बहुत ज़रूरी है और उसके बाद ही सर्जरी की तरफ अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़े तो जाएं, जो कि 99% केसेस के अंदर नहीं पड़ती है। अगर पूछा जाए कि क्यों होता है बोन में वो होता है रीएक्टिवेशन ऑफ प्राइमरी इन्फेक्शन की वजह से। ज़्यादातर मरीजों में ऐसा देखा गया है कि प्राइमरीली tuberculosis का इन्फेक्शन फेफड़ों में हो चुका है और वो बोन के अंदर जाके Mycobacterium tuberculosis जो उसका कॉजेटिव बैक्टीरिया है वो बोन के अंदर जाके छुप जाता है। जैसे ही इम्यूनिटी कम होती है बोन के अंदर TB हो जाता है, जिसकी वजह से बहुत सारे लक्षण देखे जा सकते हैं। पहला लक्षण जो कि देखा जाता है Bone tuberculosis में वो है दर्द। दर्द जो होता है वो धीरे-धीरे चालू होता है और बढ़ता जाता है और रेगुलर पेन किलर मेडिकेशन से दर्द नहीं कम होता। इसके साथ जोड़ों में सूजन होना, लालिमा होना, जकड़न आ जाना बहुत ज़्यादा कॉमन है। डायग्नोसिस अगर Bone tuberculosis की बात करें तो वो जनरली एमआरआई के थ्रू होती है या कुछ कंडीशंस के अंदर डायरेक्ट हम लोग बायोप्सी या सैंपल भी निकाला जा सकता है, जिससे TB को डिटेक्ट किया जा सकता है या TB कॉजिंग ऑर्गेनिज्म को डिटेक्ट किया जा सकता है। तो अगर ट्रीटमेंट की बात करें Bone tuberculosis का, तो फेफड़ों के tuberculosis की तरह Bone tuberculosis में भी डॉट्स रेजिमेंट फॉलो किया जाता है। ये 6 से 18 महीने का दवाई का रेजिमेंट होता है जो आपके निकटतम गवर्नमेंट सेंटर के ऊपर मौजूद है। चाहे प्राथमिक चिकित्सा केंद्र की बात करें, चाहे जिला अस्पताल की बात करें, चाहे मेडिकल कॉलेज की बात करें, हर गवर्नमेंट सेंटर के ऊपर TB के अगेंस्ट डॉट्स का ट्रीटमेंट उपलब्ध है। इसको सेल्फ ट्रीट बिल्कुल ना करें, इसको अनदेखा ना करें, डॉक्टरी परामर्श लेना बहुत ज़रूरी है। पांच टाइप की दवाइयाँ होती हैं, आइसोनायाजिड, रिफैम्पिसिन, इथेम्ब्यूटॉल, पायराजिनामाइड और स्ट्रेप्टोमाइसिन, जिनके कॉम्बिनेशन से दिया जाता है ट्रीटमेंट 6 से 18 महीने तक चलता है। इसके साथ साथ अपने आसपास सफाई रखना बहुत ज़रूरी है, हाइजीन मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। खाना खाने से पहले हाथ धोएं, अपने आसपास पूरी की पूरी सफाई रखें, कपड़े सफाई वाले पहनें, अपनी चादरें वगैरह सब कुछ बिल्कुल साफ रखें। ज़्यादा चिकनाई वाला खाना, मैदे वाला खाना, ये सब बिल्कुल वर्जित है। नॉनवेज प्रोडक्ट्स जैसे कि रेड मीट या अंडे का पीला हिस्सा जिसको एग योक बोला जाता है वो बिल्कुल ना लें। अपनी एंटीऑक्सीडेंट्स डाइट लें, प्रॉपर एंटी इन्फ्लामेटरी डाइट लेना बहुत ज़रूरी है tuberculosis में। हेल्दी बैलेंस डाइट रखना बहुत ज़रूरी है। एक और चीज़ बहुत ज़रूरी है tuberculosis में कि ट्रीटमेंट को बिल्कुल ना स्किप करें, सेल्फ मेडिकेट बिल्कुल ना करें, दवाइयों की डोज को कमाना, बढ़ाना, इधर उधर करना ये डॉक्टरी परामर्श के बिना बिल्कुल ना करें। Bone tuberculosis बहुत घातक हो सकता है, परमानेंट डिफॉर्मिटीज़ भी पड़ सकती हैं आपकी हड्डियों के अंदर अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट ना लिया जाए। हड्डियों के साथ साथ जो नसें होती हैं वो दब सकती है, जिसकी वजह से वेरियस न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स जैसे कि पैरालिसिस हो जाना या हाथों में झिंझनाहट होना या मसल की पावर ख़त्म हो जाना, ये सब भी कॉमनली देखा जाता है Bone tuberculosis में। यदि spine tuberculosis या रीढ़ की हड्डी में tuberculosis की इन्फेक्शन की बात करें तो पीछे कुब्बड़ निकल जाना या हम्प निकल जाना, एक बहुत कॉमन लक्षण होता है अनट्रीटेड या ओवरलुक्ड tuberculosis का। इसलिए जिनको एक्टिव tuberculosis इन्फेक्शन है spine में, उनको spine इमोबिलाइजर यानी कि नाइट टेलर ब्रेस या टेलर ब्रेस भी पेशेंट को प्रोवाइड कराया जाता है। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, Bone tuberculosis एक बेहद घातक इन्फेक्शन है, इसको अनदेखा बिल्कुल ना करें। आप लोग सब जानते हैं, मेरा नाम डॉक्टर रचित गुलाटी है, मैं मेडिकल डायरेक्टर हूँ SAAOL Ortho Care का। हम एक chain of pain management clinics हैं, हमारे आठ सेंटर हैं दिल्ली में, और मैं ऐसे ही जानकारी भरे वीडियोस आपके साथ शेयर करता रहता हूँ हमारे YouTube channel SAAOL Ortho Care के द्वारा। यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आए और आप और वीडियोस देखना चाहते हैं, हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को आगे बहुत लोगों तक पहुंचाएं। Bone TB के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो ज़रूर कमेंट करें। Thank you.